नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है भारतीय खाद्य निगम बनाएगा आधुनिक steel silo. भारतीय खाद्य निगम FCI ने हब और स्पोक मॉडल के तहत आधुनिक steel silo का निर्माण करने की योजना बनाई है। ये 12 राज्यों में लगभग दो सौ उनचास जगहों पर बनाए जाएंगे। इनकी भंडारण क्षमता एक सौ ग्यारह दशमलव एक दो पाँच लाख मीट्रिक टन होगी। सार्वजनिक निजी भागीदारी के तहत इन silo का निर्माण तीन चरणों में और तीन से चार वर्षों में किया जाएगा। हब और स्पोक मॉडल एक वितरण पद्धति को संदर्भित करता है जिसमें एक केंद्रीकृत हब मौजूद होता है। वस्तुओं को या तो हब में बनाया जा सकता है या उपभोक्ताओं को वितरण के लिए वस्तुओं को हब में एकत्रित किया जाता है। हब से वस्तुओं को आगे की प्रक्रिया और वितरण के लिए जिन छोटे स्थानों पर भेजा जाता है उन्हें स्पोक्स कहा जाता है। हब और स्पोक मॉडल में परिवहन लागत कम हो जाती है। खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण विभाग द्वारा बताया गया है कि हब एंड स्पोक मॉडल के तहत पहले चरण में silo का निर्माण D B F O T mode और D B F O O mode में किया जाएगा। D B F O T का मतलब डिजाइन, बिल्ड, फाइनेंस, ऑपरेट और ट्रांसफर है, जबकि D B F O O का मतलब डिजाइन, बिल्ड, फाइनेंस, ओन और ऑपरेट है। D B F O T mode के तहत सार्वजनिक निजी भागीदारी के माध्यम से FCI द्वारा भूमि प्रदान की जाती है। D B F O O mode के तहत निजी संस्थाओं द्वारा भूमि का अधिग्रहण किया जाता है। इन आधुनिक silo के निर्माण और संचालन के लिए निजी संस्थाएं जिम्मेदार होंगी। इस प्रोजेक्ट को तैयार करने में राज्य सरकार, नीति आयोग, वित्त मंत्रालय, रेल मंत्रालय और इस्पात मंत्रालय का योगदान है। ये आधुनिक silo खाद्यान्नों के भंडारण का एक वैज्ञानिक तरीका है और खाद्यान्नों के बेहतर संरक्षण को सुनिश्चित करते हैं। खेतों के पास ये आधुनिक silo अनाज मंडी के रूप में कार्य करेंगे, जिससे किसानों की परिचालन कठिनाई और जटिलता में कमी आएगी। इससे किसानों की आय में वृद्धि होगी।